Hello everyone, we are back with a new topic, Z parameters. How to calculate Z parameters? Okay, uh, this is a T circuit given. कैसे हम इसके Z parameters find करेंगे? तो देखिए, जब भी Z parameters find करने हो तो क्या करना है, we one circuit के एक वोल्टेज मानना है और उसमें करंट फ्लो करा देनी है, ठीक है, I one I two. Z parameters जो होते हैं, मैं उस एक बार बता दूं यहाँ पे क्या होते हैं Z parameters. अगर कोई नेटवर्क दे रखा हमें जिसके अंदर केवल रजिस्टर रजिस्टर और वो लगे हुए हैं, then ये एक नेटवर्क है और इसके अंदर क्या नहीं होना चाहिए, इंडिपेंडेंट सोर्स नहीं होना चाहिए, ठीक है। डिपेंडेंट सोर्स हो, हो सकता है लेकिन इंडिपेंडेंट सोर्स नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे जो होता है ये किस फॉर्म में होता है, Z one one I one plus Z one two I two V two equals to Z two one I one और Z two two I two. जहाँ पे अगर हमें वैल्यू निकालनी है, जेड वन वन होता है we one upon किसके, V one upon I one, कब, जब आई टू जीरो हो। ऐसे ही जेड वन टू क्या होगा, Z two Z one two क्या हो जाएगा, V one upon I two, कब, जब I one zero. ऐसे ही जेड टू वन कितना होगा, ये हो जाएगा V two upon I one, कब, जब आई टू जीरो। और जेड टू कब क्या होगा, V two upon I two, जब I one zero हो, ठीक है। इतना पता होना चाहिए Z parameters के निकालने के लिए। तो अब हमारे हमारा जो सर्किट की मैंने उस पर चलते हैं। यहाँ पे देखो, ये I one current flow हो रही है, इसमें आई टू, तो इसमें कितनी करंट फ्लो हो रही होगी, I one plus I two. तो मैं एक बार के बी एल इधर से लगाता हूँ, एक बार इधर से लगाऊंगा, तो we one equals to कितना हो जाएगा, twenty I one plus forty I one plus I two. तो we one जो होगा वो कितना होगा, ट्वेंटी, कितना, twenty I one plus forty I one plus I two. तो ये कितना हो जाएगा, we one equals to कितना हो जाएगा यहाँ पे, twenty I one plus forty I one plus forty I two. तो we one कितना आ गया यहाँ से, ये हो जाएगा कितना, sixty I one plus forty I two, ठीक है। We one आ गया I one और आई टू के टर्म्स में। ऐसे we to निकालो यहाँ से, we to का टू कितना हो जाएगा, thirty I one plus forty I one plus I two, तो we to कितना हो जाएगा, थर्टी I to और forty I one plus I two के वी से, तो ये कितना हो जाएगा, forty I one plus forty आ जाएगा और थर्टी से ये हो जाएगा forty I two plus thirty I two, तो we to जो आ जाएगा वो हमारा आ जाएगा forty I one plus seventy I two. तो यहाँ से इसको कंपेयर करो from one and two, Z one two क्या आएगा, I one का कोएफिशिएंट, जेड वन वन कितना आ जाएगा सिक्सटी, जेड वन टू कितना आ जाएगा फोर्टी, जेड टू वन कितना आ जाएगा अगेन फोर्टी, और जेड टू टू कितना आ जाएगा सेवेंटी, ठीक है। ये सब ओम में इम्पिडेंस है ना, तो ओम में होगा। तो इस तरह से हम T network के Z parameters फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। देखो अब इसका शॉर्टकट क्या तरीका होगा एक सेकंड में जिसको हम फाइंड कर सकें। अगर कोई T network दे रखा हमें, शॉर्टकट के लिए याद रखना क्या क्या दे रखा था हमें, मैं दोबारा से बनाता हूँ शॉर्टकट से करने के लिए। ये था लॉन्ग मेथड, ठीक है। शॉर्टकट में कैसे कर सकते हैं, ये ट्वेंटी था, ये फोर्टी, ये थर्टी। तो जेड पैरामीटर जो होते हैं इसके वो किसके इक्वल होते हैं, अगर इसको मैं जेड ए कहूँ, इसको जेड बी कहूँ, इसको जेड सी कहूँ, then इसके Z parameters होंगे वो इक्वल होंगे किसके, Z A plus Z C, यहाँ पर आएगा कितना जेड सी, और ये Z A sorry Z B plus Z C. यानी अगर हमारे इस वाले में पूछे गए होते क्या आते, इन दोनों का को ऐड करो, ट्वेंटी ट्वेंटी प्लस फोर्टी आ जाएगा सिक्सटी, ये जेड सी के इक्वल होता है, यानी यहाँ पे फोर्टी यहाँ पे फोर्टी, इन दोनों ऐड किया तो सेवेंटी। देखो यही आए होंगे, ये Z one one, Z one two, Z two one और जेड टू टू, ठीक है, सारे इक्वल आए। तो इस शॉर्टकट याद रखना T network के लिए हम इससे निकाल सकते हैं, ठीक है, ये याद रखना। I hope आपको ये समझ आया होगा। ये पहला वीडियो था Z parameters का, Two port network का। तो इसी तरह से हम ये नेक्स्ट आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।